Good evening all of you. जिस दिन स्कूल व्याख्याता भर्ती 2022 का परिणाम आया था, उस परिणाम के समय भी मैं इसी क्लास में था और 4 बजे के आसपास रिजल्ट जारी हुआ। उस समय सबसे पहले हमारे छोटे भाई अनूप जी आकर मेरे को सूचना दी अगर रिजल्ट आ गया है, और मैं इनके चेहरे के भाव को देखकर ही समझ गया था कि अनूप जी का चयन हो गया है। तब मेरे को जानकारी लगी कि हाँ, ये ज़रूर था कि रिजल्ट आने से पहले लगातार फ़ोन आ रहे थे और सामान्यतः ऑफिस के इतने फ़ोन आते नहीं हैं, तो मैं समझ गया था हो सकता है कोई ज़्यादा विशेष रूप में हो, किसी कारण से कैसे फ़ोन आ रहे हैं। और जब अनूप जी जैसे ही एंट्री की क्लास में, तो मैं समझ गया कि हाँ, फ़ोन किस लिए आ रहे थे, इसका मतलब रिजल्ट आ गया। हालांकि पिछले दिन ये था कि शाम तक रिजल्ट आएगा, लेकिन नहीं आ पाया। और अगले दिन समय से पूर्व जो सामान्यतः शाम को 5-6 बजे के आसपास रिजल्ट जारी होता है, जबकि 4 बजे के आसपास ही जारी हो गया था। क्लास के बाद फिर मैं नीचे चला गया और क्लास को कुछ समय के लिए रोक भी दिया था। उसके बाद ही लगभग 4:30-5 बजे के आसपास मेरे पास मुकेश जी का फ़ोन आया, जो आपके बीच में बैठे हैं, Mukesh Choudhary जी सिरोही ज़िले से। और जब इन्होंने बताया कि बताने के बाद भी मैंने दोबारा पूछा रैंक कौन सी है। एक बार इन्होंने कहा कि पहली रैंक है साहब, फर्स्ट रैंक है। उसके बाद अच्छा, फिर मैंने पूछा दोबारा क्या है, तो दोबारा इन्होंने बताया। फिर मैंने सोचा फर्स्ट रैंक है ऑल राजस्थान में, और ऑनलाइन के माध्यम से ही हम जिस समय शुरुआत से कोर्स लिया तब से जुड़े हुए थे। लेकिन सही मायने में रैंक जो 791 है उनमें निश्चित रूप से सफल और असफल में एक ही फर्क है। मैं पहले भी आपसे चर्चा करता रहा हूं। जो 791 में स्थान है वो सफल व्यक्तित्व के रूप में है, और जिसका 792 या 93वां नंबर है उसको केवल असफल के रूप में देखा जाता है। लेकिन उस 791 92 के पदों में भी पहला स्थान प्राप्त करना ये सबसे बड़े गौरव की बात है। और खास बात, मुकेश जी की जो पारिवारिक पृष्ठभूमि है, पिताजी किसान हैं, खेती का कार्य करते हैं, एक सामान्य परिवार से हैं, लेकिन इन्होंने अथक प्रयास और लगातार मेहनत करने के परिणाम के रूप में आपके बीच में आज जो पूरे राजस्थान में पहली रैंक का अपने आप में एक अलग रहता है और निश्चित रूप से रहना चाहिए। मैं बार-बार कहता हूं कि जब आपका रिजल्ट आता है, जब रिजल्ट से आपको अपेक्षाएं होती हैं और जैसे रिजल्ट से आपके परिणाम सकारात्मक हैं तो आपको भी बदलना चाहिए। आपके आचार विचार में, आपकी गंभीरता में, आपके ज्ञान में, सब चीज़ों में बदलाव आना चाहिए। कई बार तो आप देखते हैं कह दिया जाता है कि लड़का या लड़की, बेटा बेटी, अब ये लेक्चरर बन गया, पता नहीं कुछ टेढ़े मेढ़े रूप में बात करता है। नहीं, ऐसा नहीं है। उसकी जिम्मेदारियां हैं, उसके पद की गरिमा है, उस पद की गरिमा के साथ ही उसको रहना होता है। अब तक कोई नहीं जानता था, कोई नहीं जान रहे थे कि सिरोही से भी Mukesh Choudhary है, लेकिन आज पूरा राजस्थान जानता है कि उसने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। मैं अभिव्यक्ति परिवार की तरफ से, geography Classes Jaipur की तरफ से और आप सब की तरफ से Mukesh Choudhary जी का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। और जिन्होंने पूरे राजस्थान में प्रथम रैंक हासिल की है। और निश्चित रूप से ये केवल मैं आपसे भी ये चर्चा करता रहा हूं कि अपने ये अनुभव बताएं, आखिर किस तरीके से उन्होंने पहली रैंक ये मुकाम हासिल किया है। अपने बीच में ही श्री अनूप जी भी बैठे हैं जिनकी 68वीं रैंक है, उनका भी संस्थान की तरफ से बहुत ही बहुत स्वागत और अभिनंदन। कल परसों दो दिन के दौर में मैं आपके बीच में चर्चा की है, 1 नंबर की रैंक है, 6 नंबर की रैंक है, 9 नंबर की रैंक है, 11 नंबर की रैंक है, अठारह बीस नंबर की रैंक है, आप देखिए 32 नंबर की रैंक है, लगातार खूब अच्छी रैंक्स हैं, बहुत बेहतरीन रूप में परिणाम है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि शिक्षक एक बादल की तरह होता है जो सब जगह बरसता है, और सभी यदि पौधे बराबर विकसित नहीं होते, लेकिन फिर जो पौधे हैं उनकी जड़ों में कितनी उर्वरता की दृष्टि से मृदा है, कितना उन्हें खाद बीज पानी प्राप्त किया है, उससे वो पौधा फलता और फूलता है। ऐसे पढ़ाने का कार्य मेरा तो सबके लिए ही था, लेकिन आपने उसको कितना महत्वपूर्ण रूप में समझा, कितना आपने अच्छे ढंग से उसको समझा है, कितना आपने समय दिया है। मैं कहता हूँ जो पढ़ाया गया है उसको आपने कितनी गंभीरता से पढ़ा है, कितना आपने समय दिया है। आपके बीच में ही ओम प्रकाश था, प्रथम पहली बार में ही 112वीं रैंक लेके आया। उसने कहना है कि मेरे को एक वर्ष का समय मिल गया था, जिसने 12 से 13 बार पूरे कोर्स को पढ़ा है, कितना रिवीजन किया है उसने।
और मैं जब बैच शुरू करता हूं तो सबसे ज़्यादा कोई प्रश्न रहता है तो वो बीएससी वाले भाई बहनों का रहता है। और बीएससी वाले यही कहते हैं कि साहब मैं मैथ से हूँ, साइंस बैकग्राउंड से था, एमए के अंदर या ओपन से की है या सामान्य रूप में प्राइवेट के रूप में की है, रेगुलर रूप में पढ़ा नहीं। मैं पहले दिन से कहता हूं कि भूगोल जीरो से ही पढ़ाता हूं, जीरो से शुरुआत करते हैं। और मैं कई बार तो इतना भी कह देता हूं, बीए में जिनके पास विषय है उनकी अपेक्षा एमए के अंदर केवल एमए में पढ़ा है जिन्होंने बीए में नहीं रहा, और साइंस वाले विद्यार्थी हैं वो और भी अच्छी स्थिति में रहते हैं। उसका कारण है कि उसको जो पढ़ाया जाता है उसी को पढ़ता है, और आर्ट्स वाला विद्यार्थी बहुत ज़्यादा ज्ञान रखता भी है, फिर उस चीज़ के साथ चलता है उस रूप में। तो जहाँ मैं आपको ये ध्यान दिलाने के लिए कह रहा हूँ कि Mukesh Choudhary जी बीएससी किए हुए हैं, इनके पास geography नहीं था ग्रेजुएशन में, इन्होंने तो एमए के अंदर। तो जो बीएससी वाले भाई बहन हैं वो तनिक भी चिंता नहीं करें। और मैं कहता हूं कि साइंस वाले विद्यार्थी कहीं ना कहीं अधिक लेबोरियस और मेहनती होते हैं और उसी का परिणाम होता है। और अब आप पूरे वर्ष भर मैं कहता हूं पहले दिन से एडमिशन लेते हो और एग्जाम देते हो, तब तक मेरे मेरे को सुनते हो, सुनना ही पड़ता है आपको। लेकिन आज विशेष रूप से हमारे बीच में दो सितारे बैठे हैं, तो मैं आमंत्रित करता हूं सबसे पहले जो हमारे एक नंबर की जो रैंक पे हैं श्री Mukesh Choudhary जी, आपकी जोरदार तालियों के बीच मैं आमंत्रित करता हूं। ये अपने अनुभव बताएं, किस रूप में ये मुकाम हासिल किया है, कितने बेहतर ढंग से, किस पारिवारिक पृष्ठभूमि के रूप में रहते हुए, किन परिस्थितियों को झेलते हुए और इस मुकाम को हासिल किया है। ये मैं जरूर कहूँगा कि ये केवल यही सीमितता नहीं है, अभी तो ये शुरुआत है। यही आगे जाकर असिस्टेंट प्रोफेसर भी बनेंगे या सिविल सर्विसेज करेंगे तो यूपीएससी आरपीएससी के माध्यम से सिविल सर्विसेज में जाएंगे। तो मैं Mukesh Choudhary जी को माइक देता हूं और ये अपने शब्दों से ही कहेंगे। अनूप सर एक बार लगाओ, इसको हटाना पड़ेगा, लग जाएगा।
आवाज आएगी। यहाँ उपस्थित सभी दोस्तों को मेरा प्रणाम। यहाँ आकर गुरुजी ने जो मेरा मान सम्मान किया उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। संस्थान निदेशक श्रीमान कृष्ण जी एवं सर जी अड़सठवीं रैंक से चयनित हुए हैं, उनका भी मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ। सर का मैंने कोर्स लिया था, ज़्यादा समय तो मेरे को मिला नहीं, लेकिन जितना भी मैंने देखा उसे पूर्ण रूप से आत्मसात किया एवं जो कम समय में जो सीमित कंटेंट के साथ मैं आगे बढ़ा उसका ही परिणाम ये परिलक्षित है। सुबह ही आया था भाई को ज्वाइनिंग के एक्चुअली दिलाने के लिए मैं आया था घर से सब इंस्पेक्टर की, तो साथ में मैंने सोचा कि एक मन दो काज करते हैं, वैसे ही जाना तो है ही है, तो भी अब की बार साथ ही चले जाते हैं। तो ज़्यादा समय नहीं मिला, कुछ बुलेट पॉइंट के साथ मैंने जो लिखे थे अभी उनके साथ ही मैं बोलना चाहूँगा। सर्वप्रथम मैं परिचय सर ने दिया है, लेकिन एक बार दोबारा मैं Mukesh Choudhary सिरोही ज़िले से बिलोंग करता हूँ एवं मेरे पिताजी जो कि एक कृषक है, एक सामान्य परिवार से बिलोंग करते हैं। इसके अतिरिक्त मैं स्वयं की तैयारी के बारे में यदि बताऊं तो मैंने फर्स्ट पेपर तक काफ़ी पहले कर लिया था, लेकिन ये सेकंड पेपर मैंने स्टार्ट किया वो अप्रैल में स्टार्ट किया था। एक अप्रैल को मैं सर को भी यही मैसेज दिखा रहा था फ़ोन में कि ये पर, एक अप्रैल को मैंने मैसेज किया था कि मुझे कोर्स चाहिए। सर ने बोला कि डिस्काउंट वो अड़तालीस सौ पचास में हो जाएगा, आप, आप नंबर, आप नंबर सेंड करो, ओटीपी आएगा। तो मैंने वो सेंड किया था एक अप्रैल को। फिर अगला ही मैसेज मैंने सत्रह अक्टूबर को किया था मार्क्स जोड़ के। उस टाइम वो कोचिंग्स के आंसर की से थ्री सिक्सटी सिक्स बन रहे थे मेरे। और ये अल्प समय में जो फर्स्ट पेपर तो था, लेकिन जो सब्जेक्ट का जो योगदान है वो मैं संपूर्ण रूप से गुरुजी को देना चाहूँगा। उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि मैंने जो क्लास देखी है वो मैं आठ बजे से, सिलेबस पूरा नहीं था तो आठ बजे ही बैठ जाता था, और सुबह भी क्लास ही देखता था और शाम तक की क्लास ही देखता था। तो वो दिन में लगभग सात से आठ घंटे क्लास देखी है, मतलब लिखने के अतिरिक्त दस बारह घंटे मान भी सकते हो कि क्लास देखी है। लेकिन फिर भी एग्जाम डेट आ गई थी तो कुछ डायरेक्ट पीडीएफ नोट्स भी रटने पड़े, लेकिन मैंने फिजिकल वाला जो पार्ट था जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी एवं ओशिनोग्राफी, वो मैंने बिल्कुल नोट्स देख के, मतलब वीडियो देख के संपूर्ण खुद के ही नोट्स बनाए थे। और उसमें से प्रश्न मुझे यूं के यूं देखने को मिले, कहीं भी प्रश्न कोई जाता हुआ नहीं दिखा। जितने अटैम्प्ट किए थे उसमें मेरे अधिकतम सही हुए, बहुत मिनिमम मतलब नेगेटिव गए थे।
और जो क्वेश्चन थे, दो चार क्वेश्चन थे, लेकिन वो उनके पीछे भागकर मैंने अन्य कोई स्रोत देखना उचित नहीं समझा, क्योंकि उसमें से लगभग सब आ रहा था। और सर ने वैसे मैंने वीडियो देखे तब बताया था कि एन सी ई आर टी आपको पढ़नी चाहिए समय मिले तो, लेकिन मेरी स्थिति इसके विपरीत थी, इसलिए मैं वास्तव में कहूँ तो एन सी ई आर टी भी नहीं पढ़ पाया और वो आज तक नहीं पढ़ी है। <laughs> लेकिन शायद मुझे लगता है वो सर ने पढ़ ली थी <laughs> इसलिए वो नोट्स में ऑलरेडी आ गया था, तो मैंने सोचा कि ये रहने देते हैं, समय नहीं था, इसलिए वो उस हिसाब से वो स्कोर मतलब सब्जेक्ट में अच्छा बन गया था मेरा। इसलिए मैं संपूर्ण रूप से सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि एक मेरे जीवन में उजाले के रूप में आकर एक अंधेरे को दूर किया है। यदि इसके अतिरिक्त आप स्टूडेंट्स के भी कोई सवाल हो तो इस पर भी आप रख सकते हो।
कोई भी नंबर लगभग कितने होंगे?
नंबर मेरे 365 थे, अब जो क्वेश्चन ऊपर नीचे हुए होंगे तो हो सकते हैं ऊपर नीचे। 365 सब्जेक्ट में 240 थे, उसमें 125 थे मेरे। जो मेन लीड थी वो मेरे फर्स्ट पेपर ही थी और मैंने उसका पूर्ण रूप से उपयोग किया। हिस्ट्री में मेरे 22 आए थे, 22 ही राइट थे। रीजनिंग का एक आध शायद छोड़ा था और जितने अटैम्प्ट किए उसमें शायद मेरे बहुत कम गलत हुए थे।
फर्स्ट पेपर की बार बार कही आपको,
और फर्स्ट पेपर में मतलब एक दिन में तैयार नहीं कर सकते सब्जेक्ट, आप पंद्रह दिन में ठीक से पढ़ लोगे, आप बहुत अच्छा कर सकते हो, लेकिन एक दिन में क्योंकि वो बहुत लंबा हो जाता है, उसमें एक दिन में न तो आप कोई फैक्ट याद रख पाओगे, न कोई दूसरा, न कोई टेस्ट दे पाओगे। और जब भी टेस्ट दोगे और तो अल्प तैयारी ज़्यादा हल्के में लेते हैं तो फिर वो कम ही नंबर आते हैं, तो अपन जाने देते हैं कि रहने देते हैं, एक टॉपिक क्या पढ़ना। लेकिन वास्तव में देखें तो वो एक टॉपिक, एक प्रश्न काफ़ी मायने रखता है। जैसे कि एक क्वेश्चन था पॉलिटी का था, उसमें मेरे को ये पता होता कि गुजरात में शायद छब्बीस सीट है लोकसभा की, हमारे निकट बॉर्डर है बिल्कुल, लेकिन मुझे नहीं था पता। वो पता होता तो वो प्रश्न सही हो जाता मेरे। तो वो जनरल चीज़ जो होती है वो अपन कहीं ना कहीं चूकती जाती है। और हर सवाल हर बार ये पूछते हैं, या तो स्टेट पॉलिटी होती है तो उसमें पूछते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो कहाँ पे कितनी विधानसभा सीटें मिलाने का आता ही है और लोकसभा सीटों राज्यसभा सीटों का मिलाने का आता है, लेकिन अपन वो इग्नोर कर देते हैं, अपन केवल आर्टिकल पढ़ते रह जाते हैं और वास्तव में देखें तो वहाँ से फिर आता नहीं है, आता कुछ और ही है और अपन सोचते हैं ये करंट का आ गया, उसमें आ गया, लेकिन वो क्वेश्चन लगभग अपन पुराने पेपर देखें तो उसमें वाकई में रिपीट हो रहे हैं। और कोई आप में से सवाल हो तो?
कोई भी आप में से कोई पूछना चाहता है?
अलग अलग संदर्भ में बात करेंगे, क्योंकि तैयारी केवल खाली पढ़ने की ही नहीं होती है वैसे देखें तो। इसके अतिरिक्त मानसिक तनाव, बाकी कोई कई चुनौती होती है, चाहे पनौती रूप में हो जीवन में, हर हर एक के ज़िंदगी में होते ही है दो चार।
तो वो भी होते हैं, उनका भी निराकरण जरूरी होता है। पहले लोग पूछते थे नौकरी नहीं लग रही, अब वो पूछते ही नहीं है। वास्तव में देखे तो जितना सम्मान जितना सम्मान मेरा यहाँ हुआ वहाँ गांव में भी नहीं हुआ, ये मैं दिल से कहना चाहूँगा। क्योंकि कहते हैं जो मतलब जानता है जिस बात को वो ही मानता है। और हमारे उस तरफ देखे तो मेरे गांव का ये पहला सिलेक्शन है डायरेक्ट इसमें, और वही First Rank आना मेरे लिए, मतलब मैंने रोल नंबर देखा फोर फोर एट सेवन, पीछे का जीरो टू दिखा ही नहीं, कोष्टक में वन लिखा आ गया। तो फिर मैंने देखा अब तो First Rank आ ही गई है। भाई को दिखाया, वो सामान पैक कर रहा था एक्चुअली, वो जाना था तो, तो फिर दिखाया तो उसने भी देखा सही है। फिर तो भी मैं रोल नंबर मिलाए चार बार कि कहीं गलत तो नहीं है। दो चार फ़ोन आए वो भी अटेंड नहीं किए, एक बार के देख लेते हैं पता नहीं कोई दूसरे का रोल नंबर हो, मेरा नहीं है। एक बार विचार आया शायद एडमिट कार्ड तो गलत नहीं है, एसओ से वापस, एसओ से वापस डाउनलोड करता हूँ। <laughs> तो वो एक रहता है अपन को, रिजल्ट आने के बाद आप जितना सोच रहे हैं कि जितनी मेहनत संघर्ष, शायद वो आप मानोगे नहीं, यकीनन एक दिन में वो पूर्ण रूप से आपको लगेगा कि संपूर्ण वसूल है। बस वो दस पंद्रह मिनट में ही आपको फील हो जाएगा कि जो किया वो वास्तव में इसके लिए मैंने बहुत कम किया था। यदि ऐसी चीज़ें करने से इतनी अटेंशन, इतना रिकग्निशन मिलता है तो मुझे और भी जीवन में बेहतर करना चाहिए और आगे बढ़ता रहना चाहिए। यदि आपके कोई सवाल नहीं हो तो मैं कुछ पॉइंट पे बात करना चाहूँगा जो मैंने लिखे हैं, शायद इसमें से ही सवाल तो होंगे। जैसे कि चार पांच पॉइंट है, content, revision, short notes, test series, analysis, अपने नोट्स को रिच कैसे बनाएं। बस ये पाँच छः पॉइंट मैंने लिखे थे। यदि आपका कोई सवाल नहीं हो तो आगे बढ़ सकता हूँ मैं। सबसे पहले कंटेंट में बात करूँगा तो कंटेंट is king, मतलब वही राजा है। यदि आप अच्छा कंटेंट पढ़ रहे हो, व्यवस्थित पढ़ रहे हो, तो उसमें से प्रश्न आएगा मतलब आएगा ही, कहीं नहीं जाएगा, और जाएगा तो वो सबके जाएगा। आप उसके लिए बड़ी बड़ी मोटी मोटी बुक पढ़ रहे हो, हालांकि पढ़ने वाले पढ़ते हैं, मैं किसी लेखक की नहीं तो आलोचना करूंगा लिखने वाले, लेकिन मैं इसमें विश्वास करता हूँ कि मेरे को कोई मेहनत करके डायरेक्ट दे दे तो वो मैं इसको याद कर सकता हूँ। क्योंकि मैं जो पूरी सविंदर सिंह पढ़ूंगा, जो पढ़ने बैठ भी गया होता तो शायद नॉलेज, नॉलेज भी तो क्या, लेकिन वास्तव में उद्देश्य तो प्रश्न सही करना था। वो तो बाद में एग्जाम के बाद भी मुझे लगता है कि कहीं कमजोरी है तो मैं वो सुधार सकता हूँ ताकि मैं बच्चों तक ज़्यादा अच्छा डिलीवर कर सकूँ। लेकिन कंटेंट एक बहुत अच्छा रखना, सीमित मात्रा में रखना, उसको बार बार रिवाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। तो कंटेंट सीमित रखिए, बहुत अच्छा रखिए और कम पेज में रखिए। मैंने जो मतलब लास्ट में बनाए थे वो बिल्कुल शॉर्ट में कर लिया था नोट्स को, लेकिन जो चार रजिस्टर तो थे ही थे, चार थे, हाँ चार रजिस्टर थे।
तो चार रजिस्टर थे वो मैं डेली सुबह रिवीजन करता था। क्लासें काफ़ी पूरी हुई थी, फिजिकल की तो जैसा मैंने बताया ले ली थी। बाकी फिर मैंने भाई ने मेरे को बोला था, मैं जयपुर ही था वो, मैंने एक्चुअली अपीयरिंग में दिया था ये एग्ज़ाम। मेरे रिजल्ट का कोई फिक्स नहीं था कि मैं इसमें एलिजिबल हो पाऊँगा कि नहीं हो पाऊँगा। रिजल्ट मेरे आया है केवल 20 दिन पहले। ये जो 21वां दिन निकल जाता तो मेरे 400 में से 450 होते, 450 में से तो भी ये कुछ काम के नहीं होते। तो कभी ना कभी जो आप मेहनत कर रहे हो, कुछ ना कुछ यदि आपके जीवन में वो कुछ लंबे समय तक आपको लगता है कि दुख दुख की घटनाएं घटित हो रही है, तो आगे उजाला आना तय है। ऐसे ज़रूरी नहीं है आपको ऐसे लग रहा होगा कि अचानक अपीयरिंग में इसका हो गया, ऐसी बात नहीं है। यदि असफलताओं की मैं लिस्ट बनाना चाहूँ तो बहुत शानदार शानदार असफलता है। मेरा मित्र बैठा ही है मयंक शर्मा, साथ में ही हम रहे हैं, तो इसको पता ही है। <laughs> तो वो इसको मतलब पता है कि मतलब कितने हमने साथ साथ एग्ज़ाम दिए थे, कितनी तैयारी की थी, कहाँ कहाँ भटके हैं, यहीं ऑटो में बैठ के आते थे, कॉलेज साथ किया हमने। तो वो मतलब जो पता है, पहचानते हैं उनको पता है कि काफ़ी वक्त लगा है और फर्स्ट पेपर में काफ़ी समय लगा है, इसलिए ही 125 आए हैं। तो वो स्कोर बनाने में वो उसमें जो सब्जेक्ट लेंथ दी है उसमें समय लगेगा ही। उसके अलावा दूसरा पॉइंट मैं बात करूँ रिवीजन। काफ़ी का सवाल होता है कि रिवीजन कितना करना चाहिए। मैं तो इसका कहना चाहूँगा कि इसकी आपको कोई भी लिमिट नहीं रखनी चाहिए। जितना आप रिवीजन करोगे उतना ही फ़ायदे में हो। यदि नया नहीं पढ़ के पुराना ही रिवाइज कर लिया ना तो उसमें से आपके सवाल कहीं नहीं जाएगा। तो रिवीजन बहुत मस्ट है। मेरा सिलेबस लगभग जो एग्ज़ाम दो महीने पहले तक मैं देखूं तो एग्ज़ाम से दो ढाई महीने पहले तक मेरे हर सात दिन में फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों का रिवीजन होता था, हर सात दिन में। और लास्ट टाइम में तीन तीन दिन का था जब एग्ज़ाम के एक महीने कम था। तो वो एग्ज़ाम के आसपास का टाइम होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है, उसका संपूर्ण रूप से मतलब सदुपयोग करना चाहिए। और एक अच्छी जो अपना ग्रुप होता है पढ़ाई वालों का वही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ लगभग सब मैच्योर है, सबको खुद को पता है कि मुझे क्या करना है, यहाँ तक दूर से किस लिए आए हैं। क्योंकि मुझे लगता है प्रॉपर तो बिल्कुल यहीं आसपास घर वाले तो बहुत कम होंगे, शायद दस परसेंट भी नहीं होंगे। तो बाहर से आए हैं, भेजा है इधर, तो ज़रूर पूरा समय दे के। मुझे तो ऑफलाइन में तो मतलब सौभाग्य नहीं मिला यहाँ आने का, वो ऑनलाइन देखा वही देखा, बस ये बोर्ड दिखता था, सर पढ़ाते थे, टाइम स्केल से क्लास शुरू हुई थी, अभी भी याद है। <laughs> एक पेज वो सारणी बनाई थी और वहाँ से देखता चला गया और वो पूरा पूरा किया था। तो रिवीजन के तौर पर आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और मैंने तो काफ़ी किया रिवीजन, जिसकी काउंट नहीं है, कम से कम देखे तो चालीस पैंतालीस वो मतलब सब्जेक्ट तो किया ही होगा, क्योंकि स्पीड डेली में मतलब रिवाइज तो फिक्स था, डेली सुबह के दो तीन घंटे फिक्स थे रिवीजन के लिए। और मेरे लिए बिल्कुल नया था, मेरे लिए तो वो सारणी भी नहीं थी।
मैंने तो वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ थी मेरे, तो उसका सारणी से कोई लेना देना नहीं था, और न तो इसके geography के किसी पोर्शन का मुझे नहीं लगता। एक कार्टोग्राफी और वो मैपिंग वाला है, उसमें कैलकुलेशन में मुझे मेरे सब्जेक्ट की ज़रूर हेल्प मिली, लेकिन बाकी में मुझे मेरे प्रीवियस नॉलेज का फर्स्ट पेपर में ज़रूर फ़ायदा मिला है, लेकिन सेकंड में मुझे कोई फ़ायदा नहीं मिला। सेकंड पेपर में बस कार्टोग्राफी को छोड़कर कहीं मेरे, इसलिए मेरे लिए ये सब्जेक्ट बिल्कुल अलग थी, इसलिए मुझे काफ़ी बार रिवीजन भी करना पड़ा। इसके अलावा अपन अगला पॉइंट देखें तो शॉर्ट नोट्स। नोट्स को मतलब एक कंसाइज फॉर्म में होने चाहिए। आप जैसे डेली मतलब 300 पेज के या 150 पेज के कॉपी लेके बैठ रहे हो, दो महीने से वही दोहरा रहे हो, तो वो फिर चीज़ लंबे समय तक काम नहीं करेगी, क्योंकि दिमाग में उतना ही ठहरता है जितना मतलब शॉर्ट में चीज़ हो। बाकी तो चीज़ आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम में तो लगभग ऑप्शन देख के अपन एलिमिनेट करें तो लगभग आ जाता है। तो शॉर्ट नोट्स मैंने बनाए थे, वो 40 पेज के थे, उसमें पूरी geography थी। 40 पेज में ए टू जेड लगभग मैंने सब लिख रखा था। फर्स्ट पेपर जैसे ही मैं दे के आया, मुझे लगा मेरे इतने नंबर हैं, देखना तो नहीं था, लेकिन मुझे लग रहा था कि अच्छे ही होंगे, और वो दो चार ऐसे ही करके आया था, वो भी सही हो गए थे, तो फिर और जोश आ गया था। <laughs> तो फिर मैंने आके चेक किया, अच्छे नंबर थे। फिर जैसे ही दोपहर को खाना खा के और फिर वापस मैं सो के एक बार रिवीजन किया, तो मैंने चार घंटे में वो पूरी geography एक बार मैं वापस पढ़ के गया था। तो वो एक मेरे लिए एक अलग था, किसी का अलग, हर एक की अलग रणनीति होती है, जो खुद को सूट करे उस हिसाब से। कोई चार दिन पहले पढ़ाई छोड़ देते हैं, मैंने जैसे कि तो रात को नौ बजे तक मैं पढ़ा, फिर सो गया था। चार घंटे में आके मैंने वो चालीस पेज मेरे पास थे, वो मैंने रिवीजन कर लिए थे, उसमें से सब आ गया था। और मैंने, मुझे वो लगा, मतलब कई जगह ऐसा है कि मुझे काफ़ी क्वेश्चन नहीं आते थे, लेकिन मुझे उनमें से एक ऑप्शन आता था, तीन नहीं आते थे, तो मैंने वो ही किया। जैसे कि एक क्वेश्चन था उपवन नगर संकल्पना का था, तो उसका आंसर सर वो क्या था, उपवन नगर, हाँ इबिंजर, इबिंजर, हाँ इबि, हाँ हावर्ड। तो मुझे वो नाम पता था बस, मुझे तीन ऑप्शन नहीं थे पता। तो वो उपवन नगर वाला था, वो मैं करके जैसे आ गया। तो ऐसे काफ़ी सवाल थे जिसमें मतलब पढ़ा हुआ था, वो कहीं ना कहीं उन चारों ऑप्शनों में से एलिमिनेट हो रहा था, क्योंकि रिटन एग्जाम अलग होता है अपन देते हैं वो, और एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम अलग होता है। तो हर एक तरीके से अपनी अप्रोच जो होनी चाहिए वो उस एग्जाम के दृष्टिकोण से होनी चाहिए। काफ़ी मित्र है जिनका अभी कुछ देर पहले ही एक मित्र थे, उनका फ़ोन आया अभी दो घंटे पहले ही, वो मात्र मतलब डेढ़ नंबर से रहे थे, पिछली बार भी रहे दो तीन नंबर से, अब की बार भी रहे। तो मैंने पूछा कि क्या क्या कैसे कैसे, हालांकि ऑनलाइन थी मित्रता, ऑनलाइन ही मैसेज किया था इन्होंने, डीवी में मिले थे ज़रूर। तो फिर उन्होंने बताया, तो मैंने पूछा टेस्ट कितने दिए, तो उन्होंने बोला एक भी नहीं दिया। तो मुझे लगता है कि शायद उनके जो उन्होंने दस टेस्ट भी दे दिए होते तो उनके कम से कम बीस नंबर ज़्यादा आते। और टेस्ट सीरीज सर की इतनी अच्छी थी, मैंने मतलब प्रिंट आउट निकाल के सब एकदम बढ़िया से सब टेस्ट दिए थे सर के, और सब में मेरे लगभग 240 से टू सिक्सटी सेवन यहाँ तक मेरे मार्क्स आए थे ऑनलाइन में।
तो वो टेस्ट का बहुत फ़र्क पड़ता है। और टेस्ट सीरीज बस यही था, शॉर्ट नोट्स और टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज यदि आपको लगता है कि आपके पास काफ़ी समय है और भी अच्छा स्कोर करना है, और आपको लगता है कि आप मतलब कंटेंट को संभाल पा रहे हो, भूल नहीं रहे हो, आपकी कैपेसिटी आपको लगती है, तो आप और भी कोई टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन कर सकते हो, एक के साथ दो भी चला सकते हो। लेकिन वो एक बार सिलेबस एक दो पूरा हो जाए, अच्छे से आपको क्लियर हो जाए सब कुछ एकदम, फिर उसके बाद आप ज़रूर देख सकते हो बाकी कुछ भी मटेरियल। लेकिन एक बार एक अपने कंटेंट को लिमिटेशन में करना, उसको बार बार रिवाइज करना, उनके शॉर्ट नोट्स बनाना और एकदम अपना रूटीन, डेली रूटीन सेट करना, अन्य बातों में न उलझ कर केवल इसी पे ध्यान लगाना, वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसके अतिरिक्त लोगों की बातें तो वो तो चलती ही रहती है, उनका कभी अंत नहीं होगा। यदि आपकी नौकरी लग गई तो भी टेंशन ही है उनके, और नहीं लगेगी तो भी आपके सामने वो टेंशन दिखाने की कोशिश ज़रूर करेंगे कि यार नहीं लग रही। मैं जैसे यहाँ से बीएससी मैंने यहीं से किया था, बीएड भी यहीं से किया था, फिर मैं कोरोना आया तो फिर मैं घर चला गया था। तो उसके बाद मैंने यहाँ से नॉन कॉलेज से भरा था, आरयू से। दोस्त थे, उन्होंने बोला बीएससी वाले geography से भरते हैं, तो मैंने भरा था। वैसे मैं आरएस की कर रहा था, लेकिन साइड में ये फिर मेरी डिग्री पूरी होने की संभावना लगी तो मैंने ये एग्ज़ाम दिया था। तो मतलब आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई आपको ऐसी चीज़ लगे तो एक प्लान भी साइड में ज़रूर सेट करके रखना चाहिए। इस एग्ज़ाम के हिसाब से आपको लगे, किसी की परिस्थिति के हिसाब से, तो खुद का प्लान हमेशा खुद के हिसाब से लगना चाहिए, क्योंकि दूसरों के आइडिया, दूसरों की रणनीति ज़रूर अपन को एक बार चेक करके देखना चाहिए। क्योंकि अपना मानव स्वभाव ऐसा होता है कि जैसे कि मतलब परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध होता है। यदि आप खुद में परिवर्तन करना चाहोगे तो नहीं मानेगा मन। जैसे कि आपने ठान लिया कि छः बजे उठना है, ये आप डेली आठ बजे उठते हो, वो परिवर्तन आप करना चाहोगे तो उसमें टकराव उत्पन्न होगी, आपस में टकराव उत्पन्न होगा कि उठूं कि नहीं उठूं। तो उनमें से वो दो एक डिसीजन आप परिवर्तित होना ही नहीं चाहते। जैसे शॉर्ट नोट्स मैंने बताए, मैंने खुद से नहीं सीखा, ये मैंने भाई ने मुझे बताया था। मेरे भाई ने, अब मेरे उनके बारे में मैं थोड़ा ब्रीफ में बताऊँ तो वो टीसीएस में 2017 से सर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग काम कर रहे थे। कोरोना में वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, घर आए, हम एक टेबल पर भी पढ़ाई करते थे दोनों भाई। घर आए, वो उन्होंने एक कोचिंग की टेस्ट सीरीज ली, ऐसा ही की ओनली थी, 120 टेस्ट थे। उन्होंने वो खाली टेस्ट सीरीज दी और उसके नोट्स बनाए और उनके 214वीं रैंक से मतलब सिलेक्शन हो गया। तो आपका जो तरीका है वो मायने रखता है कि आप मतलब आपके पास समय कितना है, आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए, आपका व्यक्तित्व कैसा है, आप कितनी मेहनत कर रहे हो, कितना समय दे रहे हो, उसके ऊपर सब निर्भर करता है कि मतलब अपनी रणनीति किस तरीके से होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त आप कोई, आपका कोई प्रश्न हो तो ज़रूर पूछ सकते हो। मैं जो लिख के आ गया था वो लगभग इतना ही था, एक चार पंक्तियाँ और है उसके साथ फिर लगभग इतना ही लिखा था।
कोई भी पूछना चाहता है?
सवाल पूछने चाहिए क्योंकि कोई भी सवाल अनुत्तरित नहीं होता, उसका उत्तर अवश्य होता है।
सर की क्लास में डाउट ही नहीं रहता ना, क्या पूरा क्लियर हो जाता है।
<laughs> हाँ वो भी बात तो सही है, सब्जेक्ट से संबंधित तो कोई डाउट का सवाल ही नहीं है। क्या सर? फर्स्ट पेपर आप इसको डेली पढ़ सकते हो, सब्जेक्ट वाइज मतलब पोर्शन वाइज। जैसे हिस्ट्री है तो आप हिस्ट्री को मतलब एक दो दिन मतलब उसको समेट के रखो। मेरे शॉर्ट नोट्स आपने शायद वो ध्यान नहीं दिया, वो कहने का मतलब वही था। जैसे कि कोई रचनाएं हैं, एक प्रश्न आता है जैसे कि कोई रचनाएं से पूछ ले तो वो एक पेज पे आपको इंपॉर्टेंट पता होनी चाहिए कि मध्यकाल की कौन सी है, क्या है, किस में से आ रहा है। जैसे गुर्जर प्रतिहार में अपन को इंपॉर्टेंट लगता है, सातवीं से बारहवीं राजपूत वाला तो अपने टॉपिक में ऐड किया था, आपको पता हो तो, तो उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट गुर्जर प्रतिहार है। राष्ट्रकूट नहीं पूछेंगे आपको कभी नहीं, और आप पूछेंगे तो भी छोड़ दोगे तो भी चलेगा, लेकिन जो गुर्जर प्रतिहार में से आया और आप छोड़ के आ रहे हो, क्योंकि वो तो लगभग सब पढ़ रहे हैं, तो वो उसको शॉर्ट में आप हिस्ट्री में भी कुछ बना सकते हो। जैसे कि महात्मा गांधी की मैंने काफ़ी काफ़ी मोटे नोट्स थे, लगभग इतने सारे थे, और उनको मैंने लास्ट में मुझे लगा कि महात्मा गांधी रिवीजन नहीं होंगे, और उनको हटाए भी थे, फिर वापस जोड़े भी थे, एक दिन सिलेबस लाके वापस दोपहर में जोड़ दिए थे, शाम को हटा दिया, ऐसा हुआ था। तो वो मैंने नोट्स थे, फिर मुझे लास्ट में लगा कि इनको मैं पढ़ूंगा तो बाकी हिस्ट्री चूक जाएगी, इसलिए मैंने उनको लगभग वो पेज थे पचास साठ होंगे, उसको मैंने तीन पेज में कर दिया था, और उसमें से एक भी प्रश्न नहीं आया। यदि वो मैं इतने पचास साठ पढ़ता तो भी नहीं आता, तो वो तीन पेज में से मुझे भरोसा था आ जाता, आता तो डेट पूछता सविनय, बस वही पूछते हैं प्रश्न आप। और एक एक चीज़ और इसमें मैंने लिखी नहीं, वो प्रीवियस पेपर आप जरूर देखना। प्रीवियस पेपर के अनुसार मतलब आपको एक पक्का अंदाज़ा लगेगा कि मतलब कौन से क्वेश्चन कितने कहाँ से आ रहे हैं, कैसे, मतलब प्रीवियस के कई क्वेश्चन डायरेक्ट पुटअप हो जाते हैं और वो अपन को पता ही नहीं चलता। जैसे कि कहीं ना कहीं वो कोई या फिर अच्छी टेस्ट सीरीज में से डायरेक्ट पुटअप हो जाता है। जैसे कि एक टेस्ट में क्वेश्चन था वो रास्टर मॉडल और वेक्टर वो वाला, तो उसमें से सर वो मेरे गलत था, वो मैंने किया पेपर में मेरे गलत हो गया था, टेस्ट सीरीज में भी गलत था। तो इसका मेरे प्रॉब्लम ऐसे हुई कि मैंने वो वापस एनालिसिस नहीं किया। तो यदि आप टेस्ट सीरीज दो तो उसको एनालिसिस करके अपने नोट्स में ऐड जरूर करो। यही प्रक्रिया होती है नोट्स को रिच बनाने की। यदि आपके नोट्स समृद्ध होंगे, धीरे धीरे एक समय बीतेगा, छः सात महीने, जब आप खुद से पढ़ोगे, एक क्लास पूरी होने के बाद खुद से पढ़ोगे, धीरे धीरे सीखोगे, कोई चीज़ ढूंढनी पड़ जाती है, कोई सर डाउट हो तो सर से भी वापस पूछ सकते हो, तो वो धीरे धीरे एक प्रक्रिया के तहत आपके नोट्स समृद्ध बनेंगे। तो वो कब बनेंगे? जब आप टेस्ट देके जो गलतियां हैं उनको बिल्कुल आपको एनालिसिस करना ही है। वो एनालिसिस करोगे तो, यदि मैंने एनालिसिस किया होता तो शायद वो एक प्रश्न और सही होता, तो वो उसका फ़र्क होता है।
बस तो यही था मेन। तो अब एक चार पंक्तियाँ थी। कोशिश कर ले हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा, अर्जुन सा लक्ष्य रख निशाना लगा, मरुस्थल से भी जल निकलेगा, मेहनत कर पौधों को पानी दे, बंजर में भी फिर फल निकलेगा, ताकत जुटा हिम्मत को आग दे, फौलाद का भी बल निकलेगा, सीने में उम्मीदों को जिंदा रख, समंदर से भी गंगा जल निकलेगा, कोशिश जारी रख कुछ कर गुजरने की, जो कुछ थमा थमा है वो भी चल निकलेगा। एक बार पुनः संस्थान निदेशक एवं कुलदीप जी सर को बहुत बहुत आभार एवं बहुत बहुत धन्यवाद कि मुझे एक कंटेंट के रूप में, एक अच्छा मार्गदर्शक के रूप में अच्छा कंटेंट प्रदान करने के लिए एक अच्छे मार्क्स प्राप्त करवाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
शुरू करो भाई।